दोस्तों, मैं हूं सब्यसाची और XtraTime में आप सबका स्वागत है। अंत भला तो सब भला। जी हाँ, मैं इस बात इसीलिए बता रहा हूं, रविवार रात को ऐसा कुछ तस्वीर हमारे सामने आया है, सोशल मीडिया पे वायरल हुआ है, जिससे यही पता चलता है अंत भला तो सब भला। अब तस्वीर क्या थी? तस्वीर थी Jay Shah, BCCI के secretary, बात कर रहे थे Ishan Kishan से। हाँ, Mumbai Indians और Gujarat Titans के बीच मैच था, मैच खत्म हुआ। मैच खत्म होने के बाद काफ़ी देर तक Jay Shah के साथ बात करते हुए नजर आए हैं Ishan Kishan. अब ये तस्वीरें क्या बयां कर रही है? तस्वीरें यही बयां कर रही है, Jay Shah बोर्ड के secretary है, Ishan Kishan इंडियन टीम के उभरते हुए सितारे हैं और Ishan Kishan के आचरण के चलते BCCI ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से उनको निकाल दिया है। और ऐसा भी खबर आ रही है शायद एक साल तक उन्हें मौका नहीं मिलेगा Team India में। क्यों? अब ये तस्वीरें क्यों इतनी वायरल हो रही है, इसका चर्चा क्यों है? चर्चा इसीलिए है, वर्ल्ड कप के दौरान, थोड़ा सा पीछे ही आते हैं, वर्ल्ड कप के दौरान शुभमन गिल शुरू से डेंगू फीवर में चल रहे थे, वो नहीं खेल पाए पहले एक दो मैच, पहला मैच नहीं खेल पाए और नहीं खेल पाए तो Ishan Kishan खेले। उसके बाद शुभमन आए टीम में और Ishan Kishan ड्रॉप हो गए। इंडिया टीम साउथ अफ्रीका गई, साउथ अफ्रीका में जाके पहला टेस्ट मैच जो था वहाँ पर कोना भरत को खिलाया गया, Ishan Kishan को नहीं खिलाया गया। तो Ishan Kishan ने क्या किया, वो BCCI से, हेड कोच राहुल द्रविड़ से, कप्तान रोहित शर्मा और जो चीफ सिलेक्टर है अजित आगरकर, सबसे बात की है। वो बताए मेरा मैं मेंटल फैटिक के दौर से गुजर रहा हूँ, मुझे छुट्टी चाहिए। उन्होंने छुट्टी ली, अपने वतन लौटे और काफ़ी जगह उनको नज़र दिखा दिखाया गया। जैसे वो केबीसी में थे, अमिताभ बच्चन के साथ केबीसी में वो गए थे। उसके बाद दुबई में एक पार्टी में वो गए थे। ये कारण से थोड़ा सा BCCI नाराज़ थी। अब नाराज़गी तब बढ़ी जब दिखा गया वो झारखंड के लिए रणजी ट्रॉफी नहीं खेल रहे हैं। हालांकि Ishan Kishan झारखंड के लिए इस साल एक भी रणजी ट्रॉफी का मैच नहीं खेले और कुछ देर तक तो वो गायब भी थे, उनका कोई ट्रेस नहीं मिल रहा था। आखिर में जाकर पता चला वो रणजी ट्रॉफी को स्किप करके बड़ौदा में है और किरण मोरे का जो एकेडमी है वहाँ पर हार्दिक पांड्या और कृणाल पांड्या के साथ वो प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है वो BCCI को अच्छा नहीं लगा। BCCI के जो आला अधिकारी है उनको उन्होंने सतर्क भी किया था Ishan Kishan को, लेकिन वो डटे रहे अपने सिद्धांत पर। उसके बाद वो IPL से पहले डीवाई पेटल टूर्नामेंट था मुंबई में, वहाँ पर खेलते नजर आए, कुछ खास नहीं कर सके। हालांकि इस मैच में भी Ishan Kishan ने कुछ खास नहीं किया, बैटिंग में बस वो ज़ीरो में आउट हुए, विकेट कीपिंग ठीक ठाक था।
लेकिन बात यह है, इसके बाद वो जो IPL शुरू हुआ, अभी IPL चलेगा, IPL के बाद India team T twenty world cup खेलने जाएगी, वहाँ पर रोहित शर्मा कप्तान है। अब ऋषभ पंत का वापसी भी हो चुका है, केएल राहुल भी खेल रहे हैं, हालांकि ऐसा सुनाई दे रहा है केएल राहुल विकेट कीपिंग नहीं करेंगे। तो ऑप्शन क्या बनता है? ऑप्शन यही बनता है, ऋषभ पंत है, जितेश शर्मा ऑप्शन है, संजू सैमसन अगर अच्छा खेल दे इस IPL में, पहला मैच संजू ने अच्छा बैटिंग किया था, अगर खेल दे तो Ishan Kishan की जगह बनती नहीं है। अगर कुछ अच्छा परफॉर्म करे, मतलब Ishan Kishan ऐसा कुछ परफॉर्म करे अगले कुछ मैच में Mumbai Indians के लिए, तब जाके शायद BCCI के जो चयन करता है, BCCI के जो आला अधिकारी है या इंडियन टीम मैनेजमेंट के साथ जुड़े हुए जो, उनका मन जो है वो Ishan Kishan के प्रति थोड़ा बदल सकता है। अब कितना बदलेगा नहीं बदलेगा ये तो बात की बात है, लेकिन ये अच्छा संकेत है जो वो Jay Shah के साथ बात कर रहे थे। पिछले तीन चार महीने में Ishan Kishan के क्रिकेटिंग लाइफ लेके जो जो हुआ है, जो जो घटना सामने आई है, उसके बाद ये तस्वीरें बयां कर रही है एक अच्छे संकेत का। आशा करते हैं यही Ishan Kishan जैसे पहले भारतीय दल के लिए अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, इन फ्यूचर भी करे। और आप लोग देखते रहिए XxTrime, ऐसे ही हम लोग वीडियो लाएंगे आप लोग के लिए, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
This is extra time. Extra time.